Hello friends, welcome to my YouTube channel. इस video में मैं आपको Rubik's cube की second layer को complete solve करना सिखाऊंगा। तो दोस्तों, मैंने इसका पार्ट वन ऑलरेडी upload कर दिया है, आप मेरे चैनल पे जाके उसे देख सकते हैं। और ये पार्ट टू है, इसके बाद पार्ट थ्री भी आएगा जिसमें मैं थर्ड लेयर solve करना सिखाऊंगा। तो इसमें मैं आपको second layer solve करना सिखाऊंगा। इससे पहले आप मेरा पार्ट वन देख लीजिए। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, पार्ट वन में मैंने आपको फर्स्ट लेयर को complete solve करना सिखा दिया था। तो ये फर्स्ट लेयर हमारी complete solve हो चुकी थी। अब हम second layer को solve करने के लिए इसे ऐसे टर्न कर देंगे उल्टा, और फिर हम जैसे ये सेंटर पीस है तो हमें यहाँ पे एक ब्लू एज पीस चाहिए, और वो और इस साइड यहाँ पे वाइट सेंटर पीस है, इधर ब्लू सेंटर पीस है, इधर वाइट सेंटर पीस है। तो आपको यहाँ पे एक ब्लू और वाइट का एज पीस चाहिए। तो हम देखते हैं कहाँ है ब्लू और वाइट का एज पीस। देखिए दोस्तों, हमें यहाँ पे मिला है ये ब्लू और वाइट का एज पीस। हो सकता है कि ये आपको इधर थर्ड लेयर में भी मिल जाए या इधर second layer में भी मिल सकता है। हमें second layer में मिला है। तो अगर आपको थर्ड लेयर में मिले तो आपको सिंपली इसे टर्न करके इस ब्लू के सेंटर पीस के यहाँ पे ऊपर ले आना है। लेकिन अगर आपको ये एज पीस second layer में मिले तो आपको एक एल्गोरिदम लगानी होगी, उसे लगाने के बाद ये आपका थर्ड लेयर में आ जाएगा। तो वो एल्गोरिदम है U R U I R I U I F I U and F. अब आप देख सकते हैं ये आपका कहीं थर्ड लेयर में आ गया होगा। देखते हैं, देखिए ये हमारा इस जगह पे से यहाँ पे आ गया है थर्ड लेयर में, ये ब्लू और वाइट का। अब हमें उसी एल्गोरिदम को वापस से लगाना है और ये राइट साइड में सेट करने के लिए है ये एल्गोरिदम। आप इस एल्गोरिदम को लगाएंगे तो ये एज पीस हमारा यहाँ से इस जगह आ जाएगा, यहाँ ब्लू आ जाएगा और यहाँ पे वाइट आ जाएगा अगर आप इस एल्गोरिदम को लगाएंगे तो। तो देखिए ये एल्गोरिदम है U R U I R I U I F I U and F. देखिए ये इस जगह से हमारा इस जगह पे आ गया है, ये देखिए। अब इसी तरह से हम इस जगह पे भी एज पीस लेके आएंगे। तो ये है येलो सेंटर पीस, ये है ब्लू सेंटर पीस। हमें येलो एंड ब्लू का एज पीस चाहिए, तो ढूंढते हैं।
हमें ये फिर से सेकंड लेयर में मिला है। अगर आपको थर्ड लेयर में मिले तो आप इसे टर्न करके यहाँ पे ले आना, और सेकंड लेयर में मिले तो आप उसी वाली एल्गोरिदम को वापस लगा दीजिए इसे थर्ड लेयर में लाने के लिए। देखिए U R U I R I U I F I U F. अब देखिए यहाँ का कुछ भी बिगड़ा नहीं है, सब कुछ वैसे की वैसे ही है। यहाँ पे ये ऑलरेडी सेट है और वो आपका थर्ड लेयर में आ चुका है। देखिए ये रहा वो ग्रीन और वाइट का एच पीस। अब हम इसे इस जगह पे सेट करेंगे तो हम इसे एक बार वाइट से मैच कर देंगे, ये देखिए, और उसी एल्गोरिदम को लगाएंगे हम इसे यहाँ पे सेट करने के लिए। तो चलिए देखते हैं। U R U I R I U I F I U and F. देखिए यहाँ सेट हो चुका है, यहाँ से यहाँ पे। अब हम यहाँ पे सेट करेंगे ग्रीन एंड येलो का एच पीस। तो चलिए ढूंढते हैं। देखिए ये रहा ग्रीन और येलो का एच पीस। अब हम इसे टर्न करके ग्रीन के साथ मैच कर देंगे। ये देखिए ये यहाँ पे मैच हो चुका है। अब वही एल्गोरिदम वापस से लगाएंगे, U R U I R I U I F I U and F. ये यहाँ पे आ गया, यहाँ पे सेट हो गया है ये ग्रीन और येलो का एच पीस। अब हम इसे यहाँ पे लाएंगे, ये येलो एंड ब्लू का एच पीस चाहिए हमें इस जगह। तो चलो येलो और ब्लू ढूंढते हैं। ये हमें मिल गया, ये रहा येलो एंड ब्लू। इसे हम येलो से मैच कर देंगे। ये देखिए हमने येलो से मैच कर दिया है। अब हम वही वाली एल्गोरिदम वापस से लगाएंगे, U R U I R I U I F I U and F. ये देखिए यहाँ पे हमारा आ चुका है, ये सेट हो चुका है। और देखिए सारे एच पी सेट हो चुके हैं। दोस्तों ये आपको इस तरह से भी मिल सकता है कि आपको जैसे ये है दोस्तों, आपको ये एच पीस इधर राइट साइड में सेट करने के बजाय इधर लेफ़्ट साइड में सेट करने के लिए भी मिल सकता है। तो अगर ये लेफ़्ट साइड में सेट करना हो, जैसे अब ये एच पीस है, ये इस साइड तो सेट होगा नहीं, अगर हम इसे यहाँ से करेंगे तो भी ये इस साइड सेट होगा नहीं, राइट में ये वाइट से मैच करके इधर लेफ़्ट में ही सेट होगा। तो उसके लिए एक अलग एल्गोरिदम है, वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए वो एल्गोरिदम है, अगर हमें इसे इधर सेट करना है तो वो एल्गोरिदम है U I L I U L U F U I and F I. अब ये देखिए, ये हमारा इस जगह सेट हो गया। अगर अगर वो एच पीस राइट में सेट करना हो तो पहले वाले एल्गोरिदम लगाइए, और अगर वो इधर लेफ़्ट में सेट करना हो तो ये जो एल्गोरिदम मैंने बताई है आप इसको यूज़ करके यहाँ पे सेट कर सकते हैं। अब देखिए, इसे एक बार और मैं करके बता देता हूँ। येलो और ब्लू का एज पीस ये रहा, ये हमें यहाँ लेफ़्ट में सेट करना है, तो वापस देख लीजिए एक बार। U I L I U L U F U I और एफ़ आई, ये देखिए ये यहाँ पे सेट हो चुका है। अगर राइट में सेट करना हो तो फर्स्ट वाले एल्गोरिदम लगाइए और लेफ़्ट में सेट करना हो तो ये जो अभी एल्गोरिदम बताइए इसे लगाइए। तो देखिए हमारी सेकंड लेयर complete solve हो चुकी है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना, और सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन को ज़रूर दबाना ताकि मेरे पार्ट थ्री की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और मैं पार्ट थ्री में इसकी थर्ड लेयर को आपको सॉल्व करना सिखाऊंगा। Finally thanks for watching.